तो आज हम देखने वाले हैं कि judwa bachche kese hote he, तो इसकी फुल डिटेल में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो महिला, इधर लेंगे हम महिला को, इधर लेंगे हम पुरुष। अब आपने पिछली वीडियो में देख चुके होंगे पुरुष में क्या गुणसूत्र होते हैं, एक्स और वाई, और महिला में क्या गुणसूत्र होते हैं, एक्स और एक्स। तो लिंग निर्धारण का काम कौन करता है, पुरुष करता है। तो लिंग निर्धारण का काम किसने किया, तो लिंग निर्धारण का काम पुरुष ने किया। तो यहाँ पर हम लिखेंगे लिंग, लिंग निर्धारण कौन करेगा, पुरुष करेगा। लिंग निर्धारण, ठीक है ना, कौन करेगा, पुरुष करेगा। इतनी बात आपने जानकारी ले ली। अब समझना बात को कि पुरुष में क्या पाया जाता है, मतलब पुरुष में क्या बनता है, हम बोलते हैं स्पर्म बनता है। क्या बनता है, स्पर्म बनता है। और महिला में क्या बनता है, अंडा बनता है। क्या बनता है, अंडा, जिसको हम ओवम बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, ओवम। और इसको क्या कहेंगे, स्पर्म। तो महिला में ओवम बनता है और पुरुष में स्पर्म बनता है। क्या बनता है, स्पर्म बनता है। तो आप देखो ध्यान से कि judwa bachche kese hote he. तो जुड़वा, judwa bachche दो प्रकार के होते हैं। judwa bachche कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। अब देखो दो प्रकार के किस लेवल से होते हैं। तो मैं मान के चलता हूँ महिला के अंडाशय से अर्थात ओवरी से एक अंडा, एक अंडा विमोचित हुआ। कितना अंडा विमोचित हुआ, एक अंडा, अर्थात एक ओवम विमोचित हुआ। तो ये एक ओवम विमोचित हो गया किससे, महिला के अंडा से अर्थात ओवरी से। और पुरुष का स्पर्म, पुरुष का स्पर्म निषेचित करेगा इस अंडे को, निषेचित करेगा इस अंडे को। अर्थात मैं मान रहा हूं कि पुरुष का जो स्पर्म है उसमें गुणसूत्र आया है एक्स, उसमें गुणसूत्र आया है एक्स, तो उसमें गुणसूत्र कौन सा आया है, एक्स आया है। उसमें गुणसूत्र कौन सा आया है, एक्स आया है। तो ये, ये जो है ये क्या है, स्पर्म है। ये क्या है, स्पर्म। और ये क्या है, ओवम। ये क्या है, ओवम, यानी कि अंडा। तो अंडा कहाँ बनता है, महिला के अंडाशय में बनता है। स्पर्म कहाँ बनता है, पुरुष के टेस्टिस में बनता है, टेस्टिस में अर्थात वृषण में बनता है। तो इस अंडे को इस स्पर्म ने फर्टिलाइज किया है, अर्थात मैं मान के चलता हूं कि इस, ये जो स्पर्म आया है वो एक्स आया है, वो क्या आया है? एक्स आया है। और महिला में पहले से ही क्या मौजूद होता है? एक्स। तो इस अंडे में कौन सा गुणसूत्र मोचित हुआ होगा? एक्स गुणसूत्र मोचित हुआ होगा। और पुरुष से जब स्पर्म आया तो वो कौन सा गुणसूत्र लेके आया? उस स्पर्म में कौन सा गुणसूत्र है? एक्स गुणसूत्र है। और इस अंडे को विमोचित कर दिया। तो ये अंडा जब फेलोपियन नाल से जब गर्भाशय में जाएगा तो इसमें आप देखो एक्स गुणसूत्र तो किस में था? महिला में। और पुरुष का भी आके क्या बना? एक्स आया, फर्टिलाइज कर दिया अंडे को। तो जो जन्म लेगी वो कौन लेगी? लड़की जन्म लेगी। क्या लेगी? लड़की जन्म लेगी। अब देखो ध्यान से, ये क्या है? एक अंडा है। क्या है? एक अंडा। अब धीरे धीरे ये विकास होगा, धीरे धीरे क्या होगा? इसका विकास होगा। अब ये अंडा गर्भाशय में दो भागों में टूट जाता है, गर्भाशय में दो भागों में टूट जाता है। तो जब दो भागों में टूटता है तो दोनों तरफ क्या पनपते हैं? बेबी पनपते हैं। दोनों तरफ क्या पनपते हैं? बेबी पनपते हैं। क्योंकि ये जो अंडा गर्भाशय में टूट करके कितने भागों में हो गया? दो भागों में हो गया। अब समझो बात को, अब ये दोनों जो बेबी होंगे वो डबल एक्स एक्स से है, क्योंकि इसमें तो एक्स पहले से ही था अंडे में, और जब ओवम आया वो एक्स ही लेके आया, तो एक्स महिला का और एक्स ही पुरुष का, तो ये लड़की जन्म लेगी। तो अब बताओ दोनों की दोनों, दोनों की दोनों क्या जन्म लेंगी? लड़की। क्या जन्म लेंगी? लड़की। तो जब दोनों की दोनों लड़की जन्म लेगी, अब लेकिन ये कहलाएगी ट्विंस। क्या कहलाएगी? ट्विंस कहलाएगी। क्या कहलाएगी? ट्विंस। तो ये कहलाएगी ट्विंस। इनकी शकल एक जैसी होगी, इनकी शकल एक जैसी होगी, इनके जो आ, आ, व्यवहार होंगे वो एक जैसे होंगे। व्यवहार क्या होंगे? एक जैसे होंगे, कुछ हद तक, पूरे नहीं होंगे हंड्रेड परसेंट, लेकिन शकल पूरी की पूरी क्या होगी? एक जैसी होगी, क्योंकि एक ही स्पर्म ने इस अंडे को विमोचित किया है। इसलिए अब एक ही स्पर्म से दो लड़कियों का उत्पन्न हुआ, यानी कि जन्म हुआ, तो ये दोनों एक ही शकल वाली लड़कियां होंगी। अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि भाई इस एक्स की जगह पर अगर वाई आया होता, इस एक्स की जगह पर वाई आया होता, इस एक्स की जगह पर क्या आया होता? वाई, तो एक्स और वाई, तो ये जो बेबी होते, ये जो बेबी होते दोनों क्या होते? लड़के होते। दोनों क्या होते? लड़के होते, क्योंकि एक्स और वाई से क्या बनता है? लड़का बनता है। तो इस कैटेगरी में ये अगर स्पर्म क्या होता, वाई अगर होता, तो इस अंडे से जब दो भागों में टूटा ये अंडा, तो ये दोनों भागों में जो बेबी पल रहा होता है तो वो एक्स वाई गुणसूत्र होता है, और एक्स वाई डिनोट करता है लड़के को। किसको डिनोट करता है? लड़के को, यानी कि लड़का होता। तो ये दोनों क्या होते हैं? लड़का होते हैं। तो ये भी क्या कहलाते हैं? ट्विंस कहलाते हैं। ये भी क्या कहलाते हैं? ट्विंस। तो इन दोनों की शक्ल भी क्या होती? सेम होती। इन दोनों की शक्ल भी क्या होती? सेम। जब पुरुष का गुणसूत्र एक ही अंडे को विमोचित करता है। ऐसी स्थिति में जो जुड़वा संतानें बनती है, जो जुड़वा संतानें जन्म लेती है, उनको ही कहते हैं ट्विंस। और इनका जो लिंग निर्धारण होगा वो हमेशा हमेशा क्या होता है, एक ही होता है, या तो लड़की लड़की होती है या लड़का लड़का होता है। ऐसा नहीं होता कि एक लड़का और एक लड़की, नहीं, ऐसा नहीं होता है। थोड़ा सा सब्र रखना, मैं उसको भी बताऊंगा। आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि कभी-कभी तो लड़का और एक लड़का और एक लड़की भी जन्म ले लेती है। मैं आपको बताऊंगा, सारे के सारे डाउट आपको क्लियर मैं यहाँ पर करके दूंगा, लेकिन थोड़ा सा सब्र रखना होगा उसके लिए। तो यहाँ पर लड़का लड़का ट्विंस कहलाया, लड़की लड़की ट्विंस कहलाई। लड़की कब कहलाई ट्विंस? इस पुरुष के स्पर्म में यदि एक्स मौजूद है तो लड़की जन्म लेगी, इस पुरुष के गुणसूत्र में यदि वाई मौजूद है तो लड़का जन्म लेगा। और लड़का लड़का दोनों ही ट्विंस, लड़की लड़की दोनों ही ट्विंस कहलाएंगे, ठीक है ना। अब इनकी शक्ल भी एक जैसी, इनकी शक्ल भी एक जैसी होगी। तो आप क्या इस स्थिति को समझ चुके हो? अब एक स्थिति और बनती है, एक स्थिति और बनती है। मैं यहाँ पर इसको नहीं मिटा रहा हूं, इधर देखो आप, आप अगर महिला के अंडाशय से दो अंडे विमोचित हुए, महिला के अंडाशय से दो अंडे विमोचित हुए, कितने अंडे? दो अंडे विमोचित हुए। तो जब ये पुरुष का गुणसूत्र आया, यानी पुरुष का क्या आया? स्पर्म आया, और ये भी क्या आया? स्पर्म आया। अब मान के चलते हैं कि ये जो स्पर्म किसका है? पुरुष का है। किसका है? पुरुष का है। इस अंडे को कौन कर रहा है निषेचित? स्पर्म। इस अंडे को भी कौन कर रहा है निषेचित? स्पर्म। और आपको पता है कि अंडे में तो हमेशा और हमेशा एक ही गुणसूत्र मौजूद होता है। और मान के चलते हैं कि इस स्पर्म में एक्स आया और इस स्पर्म में वाई आया होगा, तो दोनों अंडे को दोनों ही स्पर्म ने अलग-अलग विमोचित किया है, अलग-अलग क्या किया है? निषेचित किया है। तो आप समझो जब इससे जो संतान उत्पन्न होगी वो होगी एक्स एक्स, इससे जो संतान उत्पन्न होगी वो होगी एक्स वाई। इसका मतलब ये तो है लड़की, इसका मतलब ये तो है लड़की, और ये है क्या? लड़का। ये क्या है? लड़का। क्या आप बताओ कि एक ही स्पर्म ने दोनों अंडों को विमोचित किया है? तो आपका जवाब होगा ऐसा नहीं, दोनों अंडों को दोनों अलग-अलग स्पर्म ने निषेचित किया है। इसका मतलब फिर दोनों की जो शकल एक जैसी नहीं मिलेगी, दोनों के जो गुण लक्षण होंगे वो एक जैसे नहीं होंगे। एक लड़की होगी तो एक लड़का होगा, एक लड़की होगी तो एक लड़का होगा। ये भी जुड़वा कहलाएंगे, ये भी क्या कहलाएंगे? जुड़वा कहलाएंगे, लेकिन ये ट्विंस नहीं कहलाएंगे, ये ट्विंस नहीं कहलाएंगे। अब देखो और स्थिति में आपको बता दूं, मान के चलते हैं इसमें भी एक्स आया, इसमें भी एक्स आया, तो इन दोनों स्थिति में तो फिर लड़कियां हो गई, लेकिन दोनों अंडों को अलग-अलग स्पर्म ने निषेचित किया है। भले ही वो दो लड़कियां जन्म लेंगी लेकिन वो ट्विंस नहीं कहलाएंगी, क्योंकि दोनों की शक्ल एक जैसी नहीं होगी, दोनों की शक्ल एक जैसी नहीं होगी। अब आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि एक्स की जगह पे दोनों जगह अगर वाई वाई आते तो आप समझो दोनों अंडों को दोनों स्पर्म ने निषेचित किया है। अब भले ही दोनों इंतफाक से लड़के होंगे, दोनों ही लड़के होंगे, जुड़वा भी कहलाएंगे, लेकिन दोनों की शक्ल एक जैसी नहीं होगी। अधिकतर जो है व्यवहार गुण एक जैसे नहीं होंगे, क्योंकि ये अंडे को अलग स्पर्म ने निषेचित किया, इस अंडे को अलग स्पर्म ने निषेचित किया है। तो मैं ये मानता हूं कि दोनों कैटेगरी आपको जुड़वा की समझ में आ गई होगी। यदि कोई भी अगर आपको समस्या आ रही है तो कमेंट्स बॉक्स में आप लिखिए और उसको मैं पढ़ करके आपका रिप्लाई दे दूंगा बिल्कुल ही। तो आप अपनी परेशानी, आप अपने डाउट्स को कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर से लिखिएगा, मैं उसको पढ़ करके उसका रिप्लाई ज़रूर से दूंगा।